प्यारे विद्यार्थियों 2023 की जो परीक्षा होगी आपकी वार्षिक परीक्षा, उसके लिए बोर्ड ने जो है नौवीं और दसवीं क्लास दोनों के लिए जो है आपका नया पैटर्न लागू कर दिया है। इस न्यू पैटर्न पे जो परीक्षा देने वाले विद्यार्थी हैं वो आप ही हैं, यानी पहली बार इस न्यू पैटर्न पे आप एग्जाम देंगे। इससे पहले किसी ने भी इस पैटर्न को फॉलो नहीं किया है, यानी कि इस पैटर्न को देखने को उनको नहीं मिला है। आने वाले समय में जो विद्यार्थी होंगे आपके बाद इस पैटर्न को देखेंगे। तो जो नया पैटर्न है वो किस तरह का है मैं बता देता हूँ। पहले नौवीं कक्षा का बताऊंगा, उसके बाद दसवीं कक्षा नीचे की तरफ चलेंगे हम तो दसवीं कक्षा को भी हम देख लेंगे। ये रहा दसवीं कक्षा का संशोधित पाठ्यक्रम, किस तरह का पेपर होगा वो सारी चीजें मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। फटाफट हम देखेंगे और इसका पीडीएफ दे दूंगा मैं, आप पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, कोई इशू नहीं है, ठीक है। इसका पीडीएफ मैं दे दूंगा। और साथ ही साथ आप जो अपना अर्धवार्षिक पेपर दे रहे हैं, अर्धवार्षिक पेपर सभी लोग दे रहे हैं, तो अर्धवार्षिक पेपर अगर आप सॉल्यूशन चाहते हैं, और अर्धवार्षिक पेपर जो भी जिले में अलग अलग होते हैं, मैं बता देता हूं, अर्धवार्षिक जितने पेपर हैं वो अलग अलग जिले में अलग अलग होते हैं। अगर आप अर्धवार्षिक पेपर के आठ दस जिलों के पेपर भी सॉल्व कर लेते हो तो आपके वार्षिक परीक्षा ना ऑटोमेटिकली सही हो जाएगी। तो अर्धवार्षिक परीक्षा के पेपर आप भेज सकते हैं पीडीएफ बना करके, या फिर आप साफ फोटो, बिल्कुल पीडीएफ बनाना आता है तो बहुत बेहतरीन है, या फिर अगर आपको नहीं आता है, आप थोड़े से कमजोर हैं इस टेक्नोलॉजी में, तो आप पीडीएफ नहीं बना सकते, तो आप फोटो भेजें और फोटो आपका साफ होना चाहिए, मैं उसके सॉल्यूशंस अपलोड कर दूंगा ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो। नौवीं क्लास की बात करते हैं। सबसे पहले आपका जो 2023 में वार्षिक परीक्षा होगी वो आपकी 80 नंबर का जो है पेपर होगा हिंदी का, ठीक है। कोड आप देख रहे हैं, 80 नंबर का आपका हिंदी का परीक्षा होगा और 20 नंबर जो है आंतरिक मूल्यांकन यानी कि आपका स्कूल द्वारा भेजा जाएगा। तो 80 नंबर जो पेपर होगा वार्षिक का, उसमें क्या आएंगे तो मैं पहले बता देता हूं। देखो जो छप्पन नंबर है वो केवल हिंदी हिंदी संबंधित आएगा और जो 24 नंबर है ये केवल आपका संस्कृत पाठ आएगा, यानी कि यहाँ पे छप्पन नंबर आपको देखने पड़ेंगे हिंदी, केवल हिंदी देखने को मिलेगी, और 24 नंबर में केवल आपको संस्कृत देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये समझ में आ गया। तो पहले हम छप्पन नंबर की बात करते हैं, फिर चौबीस नंबर की बात मैं बाद में करूंगा। देखो यहाँ पे हिंदी है जो कि बताया गया है कितना, छप्पन नंबर, और यहाँ पे देखो संस्कृत है जो बताया गया कितना, चौबीस नंबर। अब कैसे छप्पन नंबर को कैसे डिवाइड किया गया ये समझिए। यहाँ पे अपठित गद्यांश जो है आठ नंबर का आपको देखने को मिलेगा, जो भी आपने अभी तक गद्यांश कभी नहीं देखा होगा वो आएगा। रचना संबंधी जो कार्य होते हैं वो बारह नंबर देंगे। व्याकरण जो है आपका वो दस नंबर देगा, ठीक है। क्षितिज भाग एक से जो है बीस नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। कृतिका भाग एक से जो है छह नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। टोटल मिलाकर आप जोड़ोगे तो ये जो कि आपको देंगे छप्पन नंबर। ये सारा जोड़ोगे आप तो बीस ये रहा, दस ये रहा, तीस, तीस और दस बयालीस, बारह बयालीस, बयालीस और आठ पचास, पचास और छः छप्पन, छप्पन नंबर का ये पेपर हो गया आपका। हिंदी हिंदी केवल आएगा इसमें। अब संस्कृत की बात करें तो संस्कृत का जो भी पाठ्य पुस्तक है उससे अट्ठारह नंबर के प्रश्न आएंगे। वाक्य रचना और व्याकरण संबंधी दोनों मिलाकर के आपको छह नंबर के प्रश्न देखने को मिलेंगे। टोटल हो गया चौबीस नंबर। समझ में आ चुका होगा पैटर्न।
अब बात करते हैं अपठित जो गद्यांश होगा जो भी है साहित्यिक गद्यांश 300 से 350 शब्दों का आएगा, जो आठ नंबर का देगा। इसमें जो प्रश्न पूछे जाएँगे दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो, यानी दो दो नंबर के चार प्रश्न पूछे जाएँगे जो आठ नंबर देंगे। समझ में आ चुका होगा। इसके बाद बात करते हैं हम रचना संबंधी। तो रचना के जो कार्य होंगे उसमें आपको बारह नंबर मिलेगा, जिसमें किसी भी संकेत बिंदु के आधार पर जो है आपको निबंध लेखन करना होगा, ठीक है, और एक पत्र लेखन करना होगा जिसमें संवाद लेखन भी आ सकता है। तो ये आपको आठ नंबर का तो जो है आपका निबंध आ जाएगा और चार नंबर का आपका संवाद लेखन आ जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं हम व्याकरण संबंधी प्रश्न कितने आएँगे। तो व्याकरण संबंधी जो प्रश्न बता रहा है वो आएँगे आपके दस, यानी कि दस नंबर व्याकरण से आपको मिलेंगे। शब्द निर्माण करोगे तो दो नंबर मिलेंगे, ठीक है। एक शब्द निर्माण का क्वेश्चन आएगा दो नंबर का, एक प्रश्न जो आएगा कारक का वो दो नंबर देगा, एक प्रश्न आएगा वाक्य रचना का वो आपको दो नंबर देगा, एक प्रश्न जो है पर्यायवाची विलोम से संबंधित आएँगे या भिन्नार्थी शब्द से संबंधित आएँगे तो उसमें आपको दो नंबर मिलेंगे, और आपका एक प्रश्न आएगा मुहावरे का वाक्य में प्रयोग, ये भी आपको दो नंबर देगा। टोटल मिला के आपको यहाँ से दस नंबर व्याकरण संबंधी प्रश्न पूछे जाएँगे। ध्यान से रखना आपको पढ़ना क्या है, यहाँ से आपको यही चीज गाइड तो की जा रही है कि आपको पढ़ना क्या है। आप उल जुलूल चीजें पढ़ना छोड़ करके बिल्कुल फोकस करिए कि आपको क्या पढ़ना है, ऑटोमेटिकली रिजल्ट जो है हंड्रेड परसेंट जाने वाला है। पाठ्य पुस्तक एक की बात करूँ तो पाठ्य पुस्तक एक जो है आपका क्षितिज, ये जो है बीस नंबर देगा टोटल मिला के। इसमें क्या होगा, दो में से किसी एक काव्य पर अर्थ संग्रह संबंधी तीन प्रश्न में से दो करने होंगे, तो दो प्रश्न आएँगे तीन तीन नंबर के, टोटल मिला के छह नंबर देंगे। अच्छा, कविताओं के प्रश्न आएँगे जो कि तीन आएँगे, जिसमें से दो प्रश्न करने होंगे, और वो कविताओं के जो प्रश्न पूछे जाएँगे वो दो दो अंकों के होंगे, टोटल मिला के आपको चार नंबर देंगे। यहाँ तक समझ में आ गया कि अब आपको जो है पढ़ा हुआ एक गद्यांश आएगा और एक काव्यांश आएगा, दो चीजें आएँगी, ठीक है। अब आगे दो में से किसी एक गद्यांश का जो है आपको अर्थ और उससे संबंधित प्रश्न आएँगे, जो आपको तीन प्रश्न पूछे जाएँगे, दो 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 अंक के, ये छह अंक देंगे आपको। इसके बाद में गधो गद पाठो गद पाठों पर आधारित तीन में से किन्हीं दो बोधात्मक प्रश्न के उत्तर देने होंगे, जो दो दो नंबर के दो प्रश्न आएँगे, तीन आएँगे प्रश्न, प्रश्न में से आपको दो उत्तर देने हैं। ध्यान रखना कि आपको पता चल रहा है कि यहाँ पे तीन प्रश्न पूछे जाएँगे, कोई भी दो आंसर देने हैं। यहाँ पर भी आपको जो है ये तीन प्रश्न जो है संबंधित तीन प्रश्न करने होंगे, तो तीन के तीन के आंसर आपको देने होंगे। उसके बाद जो है नेक्स्ट जो पार्ट में तीन प्रश्न आएँगे उसमें से दो के आंसर आपको देने होंगे, तो यहाँ पे चार नंबर मिल जाएगा। इसके बाद में कृतिका भाग एक से जो प्रश्न पूछे जाएँगे वो पूछे जाएँगे छह नंबर के, जिसमें आपके पूरक पुस्तक से चार में से चार प्रश्न आएँगे, जिसमें से तीन आपको उत्तर देने होंगे, और तीनों में से अगर आप तीनों उत्तर देते हो तो हर प्रश्न में आपको दो दो अंक मिलेंगे, यानी कि छह नंबर आपको मिल जाएगा। पाठ्य पुस्तक संस्कृत विनोदिनी भाग एक में से अट्ठारह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएँगे आपसे, और जो है आपका गद्य अनुच्छेद पर आधारित चार में से चार में से तीन प्रश्न करने होंगे, तो दो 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 अंक जो दे गए आपको दो दो अंक देंगे, ठीक है, तो छह अंक यहाँ से मिल जाएँगे। और अनुच्छेद आधारित प्रश्नों में से तीन प्रश्न आएँगे, उसमें से दो प्रश्नों के उत्तर देने होंगे, तो ये भी दो दो अंक के ही आपको प्रश्न आएँगे जो चार अंक देंगे। अब आ जाइए नेक्स्ट पार्ट पे।
पाठ जो आपका पाठ्य पुस्तक है उसमें जो है पाँच प्रश्न आएँगे, पाँच में से केवल तीन प्रश्न आपको करने होंगे। पाँच में से तीन प्रश्न आपकी मर्ज़ी से कर सकते हैं, जो दो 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 अंक के पूछे जाएँगे। हर प्रश्न दो दो अंक का होगा। जब आप तीन प्रश्न कर दोगे तो आपको छह अंक मिल जाएँगे। इसी के बाद में शब्दों की सहायता से वाक्य को पूरा करना, छह प्रश्नों में से चार वाक्य बनाना है आपको, यानी चार जो है आपके आधे आधे नंबर के आएँगे, जो आपको दो नंबर देंगे। तो ये हो गया आपका आठ नंबर, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। तो आपका जो है वा, वा, वाक्य रचना व्याकरण जो है संस्कृत वाली ये छह नंबर की आएगी। इसमें जो है स्मृति आधारित प्रश्न होंगे, श्लोक होंगे, वाक्य रचना होंगी, ठीक है। और ये छह नंबर जो है आपको कैसे देंगे, इसमें उन्नीस, देखो प्रश्न जो है आपके इसी तरह से चलते रहेंगे। जो ये है ना आपका प्रश्न नंबर एक, प्रश्न नंबर दो, प्रश्न नंबर तीन, चार, पाँच, छह, इस तरह से चलता रहेगा। यही प्रश्न का पैटर्न है। तो इस चीज को आप हर चीज में ध्यान रखना कि ये प्रश्न नंबर हैं आपके, है ना, ये प्रश्न नंबर ही चलेंगे। तो यहाँ पर जो स्वर संधि, दीर्घ संधि, गुण संधि, समास, कारक, उपसर्ग, ये सभी चीजें मिला करके चार प्रश्नों में से तीन प्रश्नों के उत्तर आपको देने होंगे। तो तीन प्रश्न दो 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 मिला करके आप दोगे तो यहाँ पे छह नंबर आपको मिल जाएँगे। व्याकरण संबंधी प्रश्न खत्म, आंतरिक मूल्यांकन स्कूल से बीस नंबर मिलेगा। अब आपका जो है हम आते हैं दसवीं क्लास के ऊपर। दसवीं क्लास का जो है अस्सी नंबर का पेपर होगा, छप्पन नंबर का हिंदी आएगा, ठीक है, और जो है चौबीस नंबर का संस्कृत आएगा। अब इसको हम देखते हैं, तीन घंटे का पेपर होगा। अपठित अवबोध जो है सात नंबर का आएगा, जिस जो गद्यांश बिना पढ़ा हुआ आता है, जिसको देख करके आपको पढ़ करके उत्तर देने होते हैं। रचना संबंधी यानी लेखन कार्य जो है बारह नंबर का आएगा। व्याकरण संबंधी प्रश्न दस नंबर का आएगा। क्षितिज भाग दो में से इक्कीस नंबर के प्रश्न आएँगे और कृतिका भाग दो में से छह नंबर के प्रश्न आएँगे। टोटल मिला के छप्पन हो चुका है। संस्कृत पाठ्य पुस्तक में से आपका जो है अट्ठारह नंबर के प्रश्न देखने को मिलेंगे और संस्कृत का जो व्याकरण है वो चार नंबर का आएगा और वाक्य रचना जो है वो दो नंबर का आएगा। मिलाकर चौबीस नंबर आपको संस्कृत से देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से ये पैटर्न है। अब आते हैं हम, जो ये पैटर्न है ये पहली बार आप लोग फॉलो कर रहे हो, उसके बाद जो है दूसरे बच्चे फॉलो करेंगे क्योंकि पहली बार ही बोर्ड ने लागू किया है। अपठित गद्यांश जो है यहाँ पे बता दिया है, सात नंबर आपको देगा, जिसमें आपको एक प्रश्न दो अंक का, फिर एक प्रश्न दो अंक का, फिर एक प्रश्न एक अंक का, फिर एक एक अंक का और एक एक अंक का, यानी कि टोटल मिलाकर के तीन और दो पाँच प्रश्न पूछे जाएँगे, जो आप उत्तर दे दोगे तो सात नंबर यहाँ से मिल जाएँगे। इसके बाद रचना संबंधी कार्य में आपको पता ही है निबंध लेखन आएगा जो आठ नंबर देगा, और उसके बाद में पत्र लेखन में औपचारिक अनौपचारिक दोनों में से अथवा में आता है आपका एक चार नंबर का प्रश्न आएगा, ठीक है। एक ही पत्र लिखना होगा, या तो औपचारिक लिखिए या अनौपचारिक लिखिए, दोनों में ऑप्शन आएगा। प्रश्न तीन हो चुके हैं। पहला प्रश्न आएगा आपका साहित्यिक गद्यांश, दूसरा प्रश्न जो आएगा निबंध, तीसरा प्रश्न आएगा पत्र लेखन, ठीक है। चौथा प्रश्न जो आएगा आपका क्रिया भेद अकर्मक और सकर्मक दो अंकों का, ठीक है, जो व्याकरण संबंधी प्रश्न है वो दस आएँगे।
दस अंक के आएँगे, जिसमें दो अंक का अकर्मक, सकर्मक क्रिया, अवयव वाला जो प्रश्न आएगा वो भी आपका दो नंबर का ही आएगा। छठा प्रश्न आएगा वाक्य भेद में, वो दो नंबर देगा। सातवां प्रश्न आएगा वाच्य संबंधी, वो दो नंबर देगा। और आठवां प्रश्न आएगा आपका अनेकार्थी शब्द, जो दो नंबर देगा। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है उसकी बात कर लेते हैं। जो पाठ्य पुस्तक जो आपका क्षितिज भाग दो है, यहाँ से 21 नंबर के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे दिया गया है ए दो में से किसी एक काव्यांश यानी अथवा में आएगा का अर्थ जो है आपको अर्थ संबंधी प्रश्न पूछ करके उसका पूछ सकता है, लेखक का नाम क्या है या संदर्भ सहित व्याख्या करें, इस तरह से आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। एग्जामिनर तो यहाँ पे दे रहा है तो इसी हिसाब से आपको तैयारी करनी है। तो दो प्रश्न, तीन में से आपको दो ही प्रश्न करने हैं, दो प्लस दो अंक मिलेंगे आपको, चार अंक यहाँ से मिल जाएँगे। अच्छा, कविता के आधारित तीन प्रश्न आएँगे और उसमें से दो करने होंगे तो दो प्लस दो चार अंक मिल जाएँगे। इसके बाद में दो आपको जो है कविताओं से संदेश या जीवन मूल्य पर आधारित दो लघुत्तरात्मक प्रश्न देखने को मिलेंगे जो एक एक नंबर के मिलेंगे आपको, तो दो नंबर यहाँ से मिलेंगे। इसके बाद में दो में से एक गद्यांश पर अर्थ ग्रहण संबंधी दो प्रश्न पूछे जाएँगे, यानी कि दो प्रश्न जो आएँगे दो दो नंबर के आएँगे, चार नंबर देंगे। और गद्य पाठों के विचार संदेश से संबंधी तीन प्रश्नों में से दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं जो दो दो अंक के होंगे, यानी कि चार अंक यहाँ से मिलेगा। अब गद्य पाठों के विचार संदेश से संबंधित दो लघु उत्तरात्मक प्रश्न जो मिलेंगे वो आपको दो नंबर का एक प्रश्न और एक नंबर का एक प्रश्न मिलेगा, ठीक है। ये तीन अंक के प्रश्न आएँगे। टोटल मिलाकर आप जोड़ोगे तो आपको दिखाई देंगे कि आपका जो है ये इक्कीस नंबर दे चुके हैं। चार चार आठ, चार तीन बारह, तेरह चौदह और पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह और यहाँ पर जो है आप देख लेंगे कृतिका भाग दो में छह अंक आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर कितना हो गया आपका टोटल अंक जो है इक्कीस है, तो यहाँ पे चार चार आठ, आठ और दो दस, दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह और तीन इक्कीस, ठीक है, ये इक्कीस नंबर हो गए। अब इसके बाद बात करते हैं आपके भाग दो कृतिका की। यहाँ पर जो है तीन लघुत्तरात्मक प्रश्न पूछे जाएँगे जो कि चार तो दिए जाएँगे, चार में से आपको तीन ही करने हैं, दो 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 अंक में डिवाइड मिलेंगे आपको। सारे प्रश्न चार आएँगे, चार में से तीन कर दोगे तो छह अंक मिल जाएँगे, तो ये छह अंक यहाँ पे आपको देखने को मिल गए। इसके बाद में विनोदनी भाग दो जो है आपका, यहाँ पर एक गद्य अनुच्छेद, एक पद अनुच्छेद, पाठ्य पुस्तक पर आधारित प्रश्न। अब यहाँ पे गद्य अनुच्छेद में चार आपको मिलेंगे प्रश्न, तीन करने होंगे, दो दो अंकों के प्रश्न रहेंगे, छह अंक। आपको पद आधारित अनुच्छेद पर तीन प्रश्न दिए जाएँगे, इसमें से दो ही करने होंगे, दो दो अंकों के दो दो प्रश्न यानी चार अंक। इसके बाद में पाठ्य पुस्तक जो बुक है आपकी, वहाँ से चार प्रश्न आएँगे, जिसमें से तीन करने होंगे और तीनों प्रश्न दो दो अंक के आएँगे यानी छह अंक। और इसके बाद में दिए गए शब्दों की सहायता से वाक्य को पूरा करना, छह प्रश्नों में से चार जो है आपको करने होंगे और चारों प्रश्न जो है आधे आधे नंबर के आएँगे, यहाँ से मिलेंगे आपको दो अंक। आगे बढ़ते हैं व्याकरण अनुवाद में, तो स्वर संधि और आपका यण संधि, इसमें सब आयादि फयादि सब दे दिया है। ये सब मिलाकर के जो है आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, पाँच प्रश्नों में से चार प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं, पाँच प्रश्नों में से चार प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं, ठीक है। और जो आपसे बीसवें नंबर में पाँच प्रश्न पूछे जाएँगे वो सभी एक एक नंबर के होंगे। चार प्रश्नों के उत्तर दोगे तो आप चार अंक हासिल कर लोगे। इसी तरह से दिए गए छह स्वतंत्र पदों में से चार पदों की जो है वाक्य, संस्कृत वाक्यों में रचना करनी होगी, इसमें अथवा भी है, तो अगर चार वाक्य कर देते हो तो आधे आधे नंबर के हिसाब से दो नंबर मिलेंगे, या फिर तीन वाक्यों में से दो का संस्कृत में अनुवाद करोगे तो एक एक नंबर के दो आपको अनुवाद मिलेंगे देखने को। ये है आपका पूरा का पूरा जो है नया पैटर्न। और यहाँ पर जो है क्षितिज भाग आपको निम्नलिखित पाठों का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा, जिसमें देव आपका मूल्यांकन नहीं आएगा, नौबत खाने में इबादत नहीं आएगा, लखनवी अंदाज में मूल्यांकन नहीं होगा, और यही ठैया झुलनी हे रामा हैरानी हो रामा, ये भी आपका नहीं आएगा, जो कि इनका मूल्यांकन, पाठों का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा, यहाँ पे लिखा है। तो आंतरिक मूल्यांकन जो है बीस हो गया, ठीक है, ध्यान रखना है, ये आंतरिक मूल्यांकन बीस यानी कि आपके स्कूल से जो है आपको भेजे जाएँगे। तो ये है आपका पूरा का पूरा नया पैटर्न, और इस पैटर्न को जरूर आप डाउनलोड कर लें, पीडीएफ में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, यहाँ पर जितना है मैंने समझा दिया। Thank you very much, have a good day.